पेड़ फांसी लगानी पड़ेगी यह इतना बुरा इतना बुरा आलू का हिसाब है किस तरह से सड़ रहे हैं आप किसान काता है एक भी बोट वीजेपी कुल नहीं जाएगा ना कोई पत्रगर आता है ना कोई मेडिया बाला आता है पिदाग पुर्ण प्रिकास भी बीजेपी का संसद भी एहमा मानिन का या कोई भी आप तक नहीं आप बीजेपी का नवस्कार निउस चक्र आ पहुंचा है देश के अन्दाता किसान के पास एक बार फिर आपको याद होगा कि निउस चक्र इसी तरह से पश्ची में उत्तरपदेश के बागपत और शामली पहुंचा था जहां पर हमने वहां के गन्ना किसानों से बात की थी उन गन्ना किसानों के चेतावनी स्पष्ट थी कि मोधी और योगी इन इलाकों में प्रवेश न करें क्योंकि उन्हों ने उनकी समस्याओं पर ध्यान नहीं दिया पुलवामा में हमारे 40 जवानों की शहादत के बाद जिस तरह की सियासत बीजीपी कर रही थी हमें जानना चाहते थे कि इन इलाकों में देश के ग्रामीन इलाकों में खासकर मतुरा और आगरा जो की बीजेपी का गड़ माना जाता है वहाँ पर इसका क्या असर पड़ रहा है हम मुलाकात करने जा रहे हैं देश के आलू किसानों से और उन आलू किसानों के जरीए हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या पुलवामा पे जिस तरह की सियासत हो रही है उससे उनकी तमाम समस्याइं धुल गई है क्या अब उन्हें पुलवामा के बाद अपने आलू की कीमत नहीं चाहिए क्या उनकी समस्याइं खत्म हो चुकी है बहुत जरूरी हो गया है क्योंकि प्राइम टाइम चैनल्स निउस चैनल्स पूरी तरह से इन समस्याओं को खत्म कर चुके हैं यह कहा जाए खा गए हैं हम आपको बता दें इस वक्त हम एक आलू के खेत में हैं और मेरे आसपास बरबादी है बरबादी है आलू की फसल की आप देख सकते हैं जमीन पर इसी तरह से यह आलू पड़े हुए हैं बारिश की वज़े से, सरकारी उदासीनता की वज़े से, ये आलू पूरी तरह से बरबाद हो गए हैं, हर तरफ आप देख सकते हैं, ये आलू इसी तरह से पड़े हुए हैं, बरबादी हर तरफ है, और जाहिर सी बात है कि जब सरकार के सामने, सरकार के सामने दबाव ना हो लोगों के मुद्दों का समाधान करने के लिए, किसानों के मुद्दे का समाधान करने के लिए तो अक्सर, अक्सर ये समस्याएं बढ़ती जाती है, हमारे साथ कई किसान हैं, हम आपसे जानना चाहते हैं कि ये आलू का किसान कबसे परिशान है इस इलाके में? और कोई समाधान सरकार की तरफ से नहीं है कोई समाधान ना तुझा आस तक यह बताइए जो बड़ी-बड़ी बाते की गई वही किसान को 2000 रुपया दिया जाएगा तमाम बाते की जाएगी उसका कोई समाधान आप लोगों को तक पहुंचता दिखाई देगा कुछ नहीं और लोनमाँ भीडे आप लोगों से अर्से से की है क्या मैं आप से पूछू कि आलू के किसान और खासकर इस इस इलाके के जो किसान है उनकी जिदगी का यह सबसे विश्म काल में से एक है इसे समझना चाहता हूं घरों में क्या हालाथ है घरों में इसका क्या दबाव है क्यूंकि मैं आपकी चेहरों पर उतनाव देख सकता हूं हम जानते हैं कि टेलविजन चैनल्स पर जब से पुलवामा को लेकर एक हमला हुआ है तब से शहादत को लेकर एक सियासत हो रही है और इस सियासत के चलती ये जो मुद्दे हैं वो दब कर रहे गए हम अपने किसान भाईयों से जानना चाहते हैं कि क्या जिस तरह से उनमाद पहलाया जा रहा है जंग को लेकर आप उससे इतिफाक रखते हैं क्या आपको लग रह सब्सक्राइब कोई ना रत्ती वरे जो सरकार शहादत के नाम पर सियासत करती है आप उससे इतिफाक रखते हैं आप लगता है ऐसा करना चाहिए सरकार नहीं करना नहीं चाहिए परकूल और इनको यह कंदेना चाहिए यह बताओ अभी तक लॉन वाप नहीं हुए कुछ भ सबस्क्राइब नहीं नहीं आया भी तक वाप देख सकते हैं उस जंग की उनमाद में बुन्यारी मुद्र हम फूल गए और आप लेकिसी देकर किसान का दिल कैसे दुखता होगा और जाहिर सी बात है जब सरकार उदासीन है यह देखिए यह देखिए और आपने सुना आपने देखा यह देखिए हरे हरे हालत है इन खेतों का मुझे उस किसान के शब्द अभी याद आ रहे हैं जिसने कुछ देर पहले कहा कि हमारे पास आत्म हत्या के लावा कोई रास्ता नहीं बचाए जी हां जब सरकारें इन समस्याओं को लेका रुदासीन हो जाते हैं तब इस तरह की नराशावादी बातें उत्पन होती हैं आप जानते हैं ये किसान दोहरे दंश का सामना कर रहे हैं दोहरी मार का सामना कर रहे हैं सबसे बड़ी बात ये कि मीडिया का ध्यान इनकी तरफ कभी नहीं जाता यहां पर अभी भी मेरे किसान से बात हुई उन्होंने का कि पहली बार मैं किसी मीडिया को चाहां आप एक अरसे से किसानी कर रहे हैं कभी यहां की समस्य सुनने कोई आया है कोई नहीं अचाहा है और आज पहली बार में श्चेतर में मीडिया को देख रहा हूं ना कोई पत्रगार आता है ना कोई मेडिया बाला आता है मैं देख रहा हूं हर तरफ यह अलू दिखाई दे रहे हैं और यह मेरे खाल से हरा आलू आपके लिए किसी बुरे ख्वाब से कम नहीं नहीं यह बुरा नतीजा है और किसान पर करज है किसान तो अमेसा करज में ही रहता है क्योंकि फसल के उपर टेपेंट उता है उसके पास कोई बिजनेस तो है नहीं और दूसरा साइड बिजनेस हो जैसे को सरकार दावा करती हम यह ओफर दे रहे हैं अब आप लगा लिए प् दो हजार का फाइदा है क्या जो किसानों में भी बटवारे रहें बड़ा किसान फिर भी कुछ हद तक फायदा कमा रहा है नगर चोटा किसान लगातार पिस रहें जैसे बड़े लोग कस्तगार हैं यहाँ किसी वाप 50 बीन जैमीन है किसी वाफ सो भी बाई दोसो भी आ है तो जैसे कि यहां पे कई बार गेहों की बारे में करते हो जिसानों को मुश्म पाइस्टी हुई तो तो छोटे वर के डिंख कर देशनल्य जैसे कि और हिमा मानली जी रूपूब तो नहीं कि है माली जिसलिए ढर जाती है कि शाइड इस गाउं में बहुत सारे गबर सिंग हो पर यहां पर बोट तो ले गए पर आने का कोई नाम नहीं आता है अब बोट बीजेपी को नहीं देंगे किसान को बोट नहीं किसान का नेता हो कोई भी देखें बीजेपी ये बहाना नहीं कर सकती कि सहाब अभी हमारी यहां सरकार नहीं है यहां पर क्या है यहां पर केंद्र राज, सांसद, विधायक सब जगह बीजेपी है और बावजूद इसके इनकी समस्याएं मुँ बाहे खड़ी हैं इनकी समस्याएं कोई सुनने को राजी नहीं है किसान को कई मोर्चों पर मार का सामना करना पड़ रहा है हमने देखा सरकारी उदासीन था हमने देखा किस तरह से सांसद को परवाह नहीं है अपने किसानों की अब हमें खेत में हैं और मौसम तक ने भी इनके साथ नाइंसाफी की है ददा मैं आपसे जानना चाहता हूँ इस बार आलू की फसल कैसी हुई है हलकी है हलकी है किसा आलू निकल रहा है आप हमें दिखा सकते हैं अब कि तो यह जो आलू निकल रहा है यह कैसा आलू है ठीक आलू नहीं है नहीं चोटा है बहुत गुल्ला गुल्ला साज कि मार्किट में बेखेगा ऌड़ले लेगी सबजी नहीं चलेगी यह तो बीज पीज में बैसेюсь में चलाम बस यह हैं नहीं तो आप देख सकते हैं कि जो पूरा चेन बना हुआ है किस तरह से किसान जो है वो तकलीफों का सामना कर रहा है मौसम की मार भी पड़ी है और फिर इस किसान की समस्या को लेकर आप और हम जो शेहरों में रहते हैं वो पूरी तरह से उदासीन हो जाते हैं क्योंकि हम उस मुद्दे को छूना भी नहीं चाहते हैं हम उस मुद्दे की बात तक नहीं करना चाहते हैं यह है इस किसान की तरास्दी तो यहां आप देख सकते हैं कि आलू को छाट कर उसे पैक किया जा रहा है और यहां पर किसानों से मजदूरों से जो खासकर वो मजदूर जो इन खेतों में काम करते हैं से बात करकी अभास हुआ है कि जब किसानों को नुकसान हो रहा है तो इसी से मजूर की काम करते हैं अगर अगय के संथे घर में कहां यहाँ से रूटी आएगी आप से सरकार किसान की हित में नहीं किसान के नंबस दूर के किसान के बेहाल है निहाल है और जैसे लूं माप कर्यी एक एक अधिया है गई यह निकाव की बईना हमारी है आपको लगता है कि आपके साथ यह मजाग किया किसान है और माता जी जो मेरे साथ है यह मजदूर है माता जी आप बताइए किस तरह की समस्या का सामना करना पड़ रहा है अब घर में जी अब है और जाना मुश्किल हो रहा है अपके हर में बच्छों के पेट में अन जाना मुश्किल हो रहा है अन्न जाना मुसकल हो रहा है जब किसान कुन रेगो गई अविजार जंगली सूर जे सगे खाय रहें तो फिर कांते आवेगो तो आप देख सकते हैं कि सूरो द्वारा जो बरबादी मचाई गई है उसके निशानात यहां पर हैं आप देख सकते हैं किस तरह से सूरों ने बाकाइदा ये सब उखाड दिया है अब ऐसे में इस फसल के क्या माइने रहे आप सोच सकते हैं इनसान किस तरह से किन दूभर हालात में अपनी जिंदगी बिता रहा है यह एक रात का कमाल है आप देख सकते हैं पूरे इस खेत के इस हिस्से को जंगली सुवरों ने मवेश्यों ने बरबाद कर दिया यह देख स पाड़ियां नील गाया बोलते हैं बहुत परिशन कर रखाया जंगले जान में क्या किया जाएं अब क्या कोई सरकार की तरफ से सुनवाई नहीं दिखाई देती आपको सरकारी तरफ से कोई सुनवाई नहीं हो रही है घुब कि अपने जानना यहां पर चाहता हूं कि जब संसराइप में समस्यां क्यों बनी हुई सवाल क्राश्टमियाँ को टो पूंशना चाहिए हैं क्या किस आई मगर फिर भी आपकी बात नहीं सुनी जाती है कोई नहीं सुनता है क्या किया किया कोई सुनवाई नहीं क्या इस बार बीजेपी को वोट जाएगा जब लोग सब्सक्राइब और देखते हैं कोई और फाइटी चुनेंगे तो सुन्वांब स्यासी मायने भी हैं क्योंकि हमारे बेशर्म राजनेता या बेशर्म राजनीती तो सिर्फ वोट की भाशा समझती है ना और वोट को लेकर खेल चल रहा है प्राइम टेलविशन में पुल्वामा में हूई सिया जात्सnect जो शहादत हुए उसके बाद जसी तरह की सियासत चल रही है ہमारे जवान मरें उसका तो कोई जवाब नहीं दे रहा है उन जवानों की मौत का जिंबदार कौन है मगर उस पर वोटों की रोटियां से एकी जारी है और यहां उस चक्कर में उस शहादत के चकर में इन निलों की समस्याओं को हम भूल गए हैं तो ये गाय नहीं सांड नहीं नील गाय फिर से मैं आपको दिखाना चाहता हूं दो नील गाय खड़ी हुई हैं और इसी तरह से ये नील गाय ये जंगली सुवर जो हैं किसानों का जी का जंजाल बने हुए हैं इस तरह के नजारे आचार है उन्होंने सरकार को नजाने कितनी अरजियां दी हैं मगर उसकी मदद नहीं की गई है आप देख सकते हैं किस तरह से खेतों में सांडों का जानवरों का कहर है यहां आप देख सकते हैं पूरा खेत खुंकार सांडों से भरा हुआ है उन वो खुंकार सांड जिनके पास किसान जाने से डरते हैं जी हां ये जो है एक नई समस्या है और इस वक्त हम इसी तरह से एक आलू के खेत में खड़े हुए हैं जहां पर आप देख सकते हैं किस तरह से ये फसल बरबाद हो रही है और इस फसल के बरबाद होने की एक प्रमुक वज़ा ये है कि इस तरह स एक खौफनाग नजारा तो है क्योंकि कई किसानों की जाने जा चुकी है इस चक्कर में जब आप देश के ग्रामीन अलाकों में आते हैं तब आपको ये बात समझ आती है कि ग्रामीन भारत और शहरी भारत के मुद्दे कितने अलग है जहां शहरी भारत इस बात को लेकर खुश है और वो अपनी सरकार से इस मुद्दे को लेकर सवाल भी नहीं कर रहा कि आखिर तुम पुलवामा की शहादत पर सियासत क्यों कर रहे हो और वो अपनी बुन्यादी समस्याओं को भी भूल गया है वहीं ग्रामीन भारत जो है वो आईना दिखा रहा है मोधी सरकार को उसकी समस्याओं अभी भी बदस्तूर वही बनी हुई है शुनावों में अभी काफी वक्त बाकी है और जाहिर सी बात है कि उस वक्त और अब के हालात में जमीन आस्मान का फर्ख हो सकता है मगर देश का किसान खासकर मतुरा और आगरा का जो आलू किसान है वो इस सरकार को माफ करने के मूड में बिलकुल नहीं दिखाई दे रहा उसकी समस्याएं वहीं के वहीं बनी हुई है वो पुलवामा के बाद जिस तरह की सियासत मोडी सरकार या बीजेपी खेल रही है उसके जहासे में आने वाला नहीं है और ये अपने आप में एक बहुत कठिन और कड़ी चुनौती है उन लोगों के लिए जो हमारी शहादत पर सियासत करते हैं